उन्नाव में आज नरसेवा नारायन सेवा के संस्थापक वभाजपा नेता विमल्दवेदी के नेतरत में संस्था के पदाधिकारियों ने जुलाधिकारी को ग्यापन स्वापा जिसमें मांग की गई की आगामी 22 जुलाई से पवित्र शिरावन मास शुरू हो रहा है सनातन धर्म में पूरे श्रावन मास भगवान शंकर जी का पूजन होता है वगंगा स्नान कर श्रधालू गंगा जल लेकर शिवालियों में जाते हैं वगंगा शंकर को चड़ाते हैं जिसके कारण मंदिरों वगंगा तटो पर भारी भीड रहती है जिसकी सुरक्षा वस्वच्छता व्यवस्था है तो जनपत के सभी मंदिरों वगंगा तटो को जाने वाले मार्गों को सही करा जाएं वगंगा तटो पर अस्थाई स्नान कर बनाए जाएं जिससे महिला श्रधालों को वस्त्र बदलने में असुविधा ना हो मंदिरों को जाने वाले मार्गों में खुले में मास बेचने वाली दुकाने वा अवैद बूचर खाने बंद कराने वा मंदिरों के आसपास से नौनवेज बेचने वाली दुकाने हटाई जाने सहित स्ट्रीट लाइटे सही करवाने प्रकाश व्यवस्था सहित चूना डल वाम्दिरों में महिला पुलिस कर्मियों व सफाई कर्मियों की नियमित न्युक्ति करने की व्यवस्था की मांगी गई पहले आगामी जो 22 जुलाई से स्रवणमास सुरू होने वाला है उसको जो मंदिरों में हमारे सुरच्छा वो सच्छता पोलेकर आज ग्याबन दिया गया है जिसमें पूंखी गुरूप से मांग की गई है कि मंदिरों के जाने वाले मारगों को दुरूफ किया जाए उनको सही किया जाए क्योंकि अधिकतर मंदिरों के मारगों पर जल भराओ है और जो गंगा तटों में सध्धालू इसनान करने जा रहे हैं उन पर भी जल भराओ की स्थिती है वो मारगों को भी सही कराया जाए वा गंगा तटों पर महिलाओं के लिए आइस्थाई इसनान ब मंदिरों के मार्ग में खुले में अवैद मांस की दुकाने खुले हुए हैं उनको बंद कराने का हम लोगों ने जोड़ार से मांग की है और मैं जिला प्रसासन से चाहता हूं कि मंदिरों के आसपास रच्छा वा सच्छता का मिसेश ध्यान दिया जाए वह मार्गों को दुर देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर